पहले फ़ेज़ में येलो लाइन के बाद आज से यात्रियों के लिए ब्लू लाइन और पिंक लाइन पर मेट्रो का परिचालन शुरू हो गया है। पूरे 171 दिन बाद ब्लू लाइन द्वारका सेक्टर 21 से नोएडा वैशाली और पिंक लाइन मजलिस पार्क शिव विहार पर मेट्रो चली। इन दोनों मेट्रो लाइन के शुरू होने से नोएडा और गाजियाबाद आने जाने वाले यात्रियों को काफी राहत पहुंचेगी। इससे पहले सोमवार को येलो लाइन पर समयापुर बादली से Huda city centre metro station तक सेवा बहाल की गई थी। पिंक और ब्लू लाइन के शुरू होने से मेट्रो स्टेशनों पर इंटरचेंज की सुविधा भी यात्रियों को मिलने लगेगी। यात्री पिंक लाइन से ब्लू लाइन पर और ब्लू लाइन से येलो लाइन के इंटरचेंज मेट्रो स्टेशन पर ट्रेन को बदल सकेंगे। तीनों लाइन के शुरू पर 28 इंटरचेंज मेट्रो स्टेशन में से 9 स्टेशनों पर इंटरचेंज की सुविधा बढ़ जाए। सुबह और शाम के समय चलेगी मेट्रो। पिंक और ब्लू लाइन पर भी मेट्रो को दो पाली में चलाया जाएगा। सुबह सात बजे से लेकर 11 बजे तक मेट्रो दौड़ेगी, जबकि शाम को चार से लेकर रात आठ बजे तक मेट्रो चलेगी। मेट्रो स्टेशन के चुनिंदा गेट से यात्रियों को स्टेशन में प्रवेश मिलेगा। किस स्टेशन का कौन सा गेट खुलेगा उसकी जानकारी यात्री मेट्रो की वेबसाइट से प्राप्त कर सकेंगे। इंटरचेंज मेट्रो स्टेशन पर है खास इंतजाम। येलो, ब्लू और पिंक लाइन के इंटरचेंज मेट्रो स्टेशन पर यात्रियों की भीड़ को व्यवस्थित करने के खास इंतजाम किए गए हैं। आवाजाही के लिए रास्ते अलग किए हैं। स्टेशन पर सामाजिक दूरी को लेकर लाल रंग वाली पट्टी लगाई गई है। ब्लू लाइन के यमुना बैंक, राजीव चौक जैसे बड़े इंटरचेंज स्टेशन पर लाखों की संख्या में यात्रा कोरोना काल में एक लाइन से दूसरी लाइन पर जाने के लिए ट्रेन बदलते हैं। ऐसे में दिल्ली मेट्रो द्वारा पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। ब्लू और पिंक लाइन पर दौड़ेंगी 106 ट्रेन। दिल्ली मेट्रो द्वारा ब्लू लाइन पर छियासठ ट्रेनों को दौड़ाया जाएगा। ट्रेन परिचालन के दौरान लगभग 478 फेरे सुबह और शाम के समय लगाए जाएंगे, जबकि पिंक लाइन पर 27 ट्रेन के साथ मजलिस पार्क से मयूर विहार पॉकेट एक के बीच लगभग 228 फेरे और त्रिलोकपुरी संजय लेक से शिव विहार मेट्रो सेक्शन के बीच 13 ट्रेन करीब दो सौ इक्यानवे फेर लगाएगी। 10 दिसंबर को भी ट्रेनों का परिचालन इसी तरह से रहेगा। वहीं 11 और 12 सितंबर को दूसरी मेट्रो लाइन की सेवा के विस्तार होने पर सुविधा को बढ़ा दिया जाएगा।